कल दिनांक 5 अप्रैल 2024 को पटना हाईकोर्ट की तरफ से बीपीएससी और शिक्षा विभाग को यहाँ पर तलब जो है आपका किया गया है और दो सप्ताह का समय आपके हाईकोर्ट की तरफ से जो है वो दिए गए हैं अपनी यहाँ पर रिपोर्ट सौंपने को लेकर। देखिए, ये जो आपका मामला है, जो आपके सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, उसका यहाँ पर जो है आपका मामला है और 101 से भी अधिक अभ्यर्थियों की तरफ से पटना हाईकोर्ट में याचिका जो है वो दाखिल की गई थी कि जो आपके यहाँ पर पूरक परिणाम, जो आपके सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, उसमें यहाँ पर बीपीएससी के माध्यम से यहाँ पर आपके गड़बड़ी जो है आपका किया गया है, उसी मामले को लेकर यहाँ पर पटना हाईकोर्ट में अभ्यर्थियों की तरफ से याचिका दाखिल की गई और उनकी याचिका का कल यहाँ पर पटना हाईकोर्ट में आपका सुनवाई हुआ और यहाँ पर जो शिक्षा विभाग है और जो आपके बीपीएससी हैं उनको यहाँ पर तलब आपके हाई कोर्ट की तरफ से जो है आपके किए गए हैं। देखिए, ये जो आपका मामला है बीपीएससी टीआरई फर्स्ट का जो आपका रिजल्ट है वो उसमें जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से उस टाइम पे आपका जारी किया गया था, तो उसका यहाँ पर जो है आपका मामला है। इस याचिका का यहाँ पर सुनवाई आपके हाई कोर्ट की तरफ से जो है आपका दिया गया था। तो यहाँ पर आपके राज्य सरकार और बीपीएससी को तलब किया गया है, दो सप्ताह का समय जो है आपका दिया गया है और यहाँ पर बोला गया है विज्ञापन संख्या छब्बीस बटा दो हज़ार तेईस एंड बीपीएससी टीआरई फर्स्ट को लेकर कि जो आपके यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से जारी किया गया था, तो उसमें यहाँ पर भारी मात्रा में यहाँ पर जो आपकी गड़बड़ी है वो आपकी यहाँ पर की गई है और इस मामले को लेकर अभ्यर्थी जो है वो पटना हाईकोर्ट में जो है वो चले गए। हालांकि अभ्यर्थियों की तरफ से बीपीएससी को भी यहाँ पर आपका बोला गया था और शिक्षा विभाग को भी बोला गया था, लेकिन जब उनके तरफ से कुछ भी नहीं किया गया तो नॉर्मल सी बात है कोर्ट ही आपके लिए आखिरी रास्ता होता है। तो यहाँ पर अब देखिए दो सप्ताह के अंदर जो आपकी बीपीएससी है और जो आपका हाई कोर्ट है उनके तरफ से क्या अपना जवाब जो बनाकर रिपोर्ट जो है आपके सौंपे जाते हैं। इसमें भी आप देखेंगे जैसे बीपीएससी टीआरई फर्स्ट के सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर भी, तो इसमें सिर्फ आपके प्राथमिक शिक्षक भर्ती का आपका मामला है, क्योंकि बीपीएससी टीआरई फर्स्ट में आपने देखा था जूनियर यानी सिक्स टू एट की सिर्फ आपकी वैकेंसी नहीं थी, प्राइमरी की वैकेंसी थी, टीजीटी की वैकेंसी थी और पीजीटी की वैकेंसी थी। तो इसमें जो आपका हाई कोर्ट में याचिका दाखिल किया गया है तो ये सिर्फ आपके प्राथमिक शिक्षक भर्ती के जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उस मामले को लेकर, तो इसमें भी जो आपका हाई कोर्ट का बात दिया गया है, जो आपका इसमें आपका दिया गया तो यही आपका इसमें भी जो है आपका दिया गया है। और इसमें सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर कोई अन्य यहाँ पर आपके हाई कोर्ट की तरफ से कुछ भी आपके यहाँ पर जवाब हो या फिर आदेश वगैरह है वो आपके यहाँ पर जो है वो नहीं जारी किए गए हैं। अब यहाँ पर आप लोग पूछेंगे कि हाई कोर्ट की तरफ से ये तो आपका जवाब तलब किया गया है कि आपका टीआरई फर्स्ट का फिर से आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया जाएगा बीपीएससी की तरफ से। देखिए, ऐसा कहना बहुत मुश्किल है कि आपका यहाँ पर रिजल्ट जारी किया जाएगा, लेकिन हाँ हो सकता है कि यदि इनके तरफ से जो आपके जवाब मतलब जो आपका बीपीएससी है और जो आपका शिक्षा विभाग है उनके तरफ से जब आपका हाई कोर्ट में जवाब आपका रखा जाएगा और उस जवाब से जब आपका यहाँ पर कोर्ट संतुष्ट नहीं होता है, और ऑलरेडी आप सभी लोग को पता भी होगा कि जब टीआरई फर्स्ट का सप्लीमेंट्री रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से दिया भी गया था तो जितनी आपकी सीट बची थी बीपीएससी की तरफ से तो बोला गया था कि हम टोटल सीट का कई बार कई स्टेज में जो है वो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करेंगे, लेकिन एक ही बार सिर्फ आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट टीआरई फर्स्ट में आपका जारी किया गया और उसमें भी जो आपके टोटल सीट जो आपके बचे थे उतना सीट पे जो है आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं जारी किया गया। तो अब यहाँ पर आपको देखना ये होगा कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग की तरफ से किस तरीके से आपका रिपोर्ट जो है वो सौंपा जाता है। यदि उनके जवाब से यदि हाई कोर्ट जो है वो संतुष्ट नहीं होता है तो निश्चित तौर पर यदि कोर्ट की तरफ से आपका डिसीजन होगा कि आप इतने पदों पे जब आपकी इतनी रिक्तियां बची हैं, जितना सीट था उतना सीट पर योग्य अभ्यर्थी हैं, उसके बाद भी जब उतना रिजल्ट आपका नहीं आया है और आपने सप्लीमेंट्री रिजल्ट का प्रावधान आपने किया है और आपने सप्लीमेंट्री रिजल्ट आपके माध्यम से जारी भी हुआ है, यानी बीपीएससी के माध्यम से सप्लीमेंट्री रिजल्ट जब यहाँ पर आपका जारी हुआ है तो हाई कोर्ट की तरफ से यदि कोई आपका डिसीजन आ जाता है सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने को लेकर, तो निश्चित तौर पर बीपीएससी की तरफ से आपको यहाँ पर टीआरई फर्स्ट का फिर से जो है आपको सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है वो देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको इंतजार जो है करना पड़ेगा कि किस तरीके से आपका जो जवाब है वो आपका यहाँ पर बीपीएससी और शिक्षा विभाग की तरफ से आपका हाई कोर्ट में जो है वो रखा जाता है। तो थोड़ा सा इंतजार इसको कर लीजिए। अब यहाँ पर आप लोग बोलेंगे कि ये तो आपका टीआरई फर्स्ट का है, टीआरई फर्स्ट में तो कुछ पदों पे कुछ रिक्तियाँ आपकी थी जिस पे आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से आपका दिया गया था। टीआरई टू का यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि टीआरई टू में भी उसी तरीके से सेम हाल था, जो अभ्यर्थी थे, योग्य अभ्यर्थी जो बचे हुए थे, लेकिन उसके बाद भी जो आपका बीपीएससी है उनके तरफ से सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं जारी किया गया। बोला गया कि हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करेंगे और जो आपकी रिजल्ट वगैरह है वो आपका बीपीएससी की तरफ से पूरा प्रिपेयर कर लिया गया था। उसके बाद भी अंत समय में शिक्षा विभाग की तरफ से आपका रोक जो है वो लगा दिया गया था और शिक्षा विभाग की तरफ से यही आपका बोला गया था कि ये यदि हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट टीआरई टू का जारी कर देंगे तो जो आपका कोर्ट वगैरह में मुकदमा वगैरह है या फिर कोर्ट केस वगैरह है ये आपको जो है वो देखने को नहीं, मतलब देखने को जो है वो आपका मिलेगा, इसीलिए टीआरई टू का सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं जारी किया गया था। तो निश्चित तौर पर यदि देखिए अभ्यर्थी यदि कोर्ट में जाएंगे तो कुछ ना कुछ यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगा। जैसे टीआरई फर्स्ट को लेकर जिसके बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, अभ्यर्थी कोर्ट में जो है वो गए सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने को लेकर या फिर सप्लीमेंट्री रिजल्ट में गड़बड़ी को लेकर, तब आपको कोर्ट की तरफ से इस तरीके का आदेश जो है वो देखने को मिला है कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग को यहाँ पर तलब जो है वो आपका किया गया है। लेकिन टीआरई टू मामले को लेकर देखेंगे तो बहुत सारे जो आपके संघ हो या फिर जो कमेटी हो उनके तरफ से तो आपका बोला गया, और टीआरई टू सप्लीमेंट्री रिजल्ट में कोर्ट केस को लेकर वैकेंसी कैंसिल कराने को लेकर बहुत सारे आपके चंदा वगैरह बहुत सारे इस तरीके से आपके लिए गए, लेकिन अभी तक एक भी आपका कोई कोर्ट केस वगैरह का जो है वो आपका मैटर नहीं है। यदि इस मामले में भी यदि कोई आपका कोर्ट केस वगैरह रहता तो निश्चित तौर पर आपको कुछ ना कुछ जो है वो देखने को मिला, देखने को जो है आपका मिलता कि जो आपके सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, जब टीआरई फर्स्ट में आपका प्रावधान था और बीपीएससी के चेयरमैन की तरफ से बोला भी गया और रिजल्ट भी आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट मतलब बनाया गया जारी करने को लेकर, तो फिर यहाँ पर क्यों आपका जारी नहीं किया गया। तो यहाँ पर थोड़ा सा टीआरई फर्स्ट को लेकर आप यहाँ पर इंतजार जो है कर लीजिए। यदि टीआरई फर्स्ट में सप्लीमेंट्री रिजल्ट आता है तो निश्चित तौर पर जब यहाँ पर आपका टीआरई फर्स्ट का जीत आपका कोर्ट की तरफ से हुआ है तो निश्चित तौर पर जो अभ्यर्थी होंगे फिर से वो लोग यहाँ पर टीआरई टू मामले को लेकर कोर्ट में जाएंगे, और यदि कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट की तरफ से इस तरीके का जीत मिलता है कि नहीं टीआरई टू का भी जब यहाँ पर रिक्तियाँ हैं और योग्य कैंडिडेट भी जो है वो बचे हुए हैं, तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जब यहाँ पर आपका बना भी है और यहाँ पर मेन बात आपका सीट को लेकर है और प्रावधान को लेकर है कि जब सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने को लेकर यहाँ पर है तो आप टीआरई टू का भी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करिए। तो टीआरई फर्स्ट से ही टीआरई टू का भी यहाँ पर आपका कंफर्म होगा। हालांकि टीआरई टू का बहुत मुश्किल मामला है, लेकिन टीआरई फर्स्ट का यहाँ पर कोर्ट में आपका मामला गया है तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको इंतजार जो है करना पड़ेगा। तो दोनों से यहाँ पर कहीं ना कहीं आपका टीआरई फर्स्ट वाले सप्लीमेंट्री रिजल्ट के मामले का सुनवाई होता है तो कहीं ना कहीं उसका भी आपका प्रभाव टीआरई टू में जो है आपको देखने को मिलेगा।
तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर इंतजार जो है करना होगा। अब आगे यहाँ पर टीआरई थर्ड के एग्जाम को लेकर बात करें, देखिए कहीं ना कहीं ये जो आपका टीआरई फर्स्ट का मामला हो या फिर कोर्ट केस का मामला हो, तो इससे आपका एग्जाम पे भी आपका प्रभाव जो है वो देखने को मिलेगा। प्रभाव का मतलब यहाँ पर ये नहीं कि आपका एग्जाम डिले होगा, बल्कि यहाँ पर यह है कि और जल्दी आपका यहाँ पर एग्जाम होगा। और जल्दी का मामला ये इस तरीके से है क्योंकि आपने टीआरई फर्स्ट का देखा था, टीआरई फर्स्ट का जब रिजल्ट आया, रिजल्ट आया तो उस टाइम पर भी आपका विवाद हुआ, सप्लीमेंट्री रिजल्ट आया फिर उस टाइम पर भी विवाद हुआ, फिर उस विवाद को समाप्त करने को लेकर और किसी भी तरीके का कोर्ट केस में आपका मामला न उलझे, इसीलिए टीआरई टू जो है आपका मतलब बहुत कम ही दिन में आ गया और उसका आपका एग्जाम भी जो है आपका हो गया। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी कहीं ऐसा ना हो कि इसमें आपका ज़्यादा कोर्ट केस वगैरह का आपका मामला हो, तो कहीं ना कहीं जो आपका टीआरई थर्ड का जो आपका एग्जाम है वो भी यहाँ पर आपका जो समय वगैरह है इसका भी आपका एग्जाम डेट वगैरह जो है वो देखने को मिले। तो इसलिए आप टीआरई थर्ड का एग्जाम देंगे, आप टीआरई थर्ड में अपना फॉर्म जो है वो सबमिट किए होंगे तो आप यहाँ पर तैयारी जो है वो करते रहेगा, क्योंकि एक तरीके से देखेंगे तो टीआरई थर्ड का जो आपका एग्जाम है वो आपके इलेक्शन के ऊपर जो है आपका डिपेंड है। जैसे ही आपका जो 2024 का लोकसभा इलेक्शन है, ये आपका जैसे ही इलेक्शन आपका समाप्त होता है तो उसके तुरंत बाद ही टीआरई थर्ड का आपका एग्जाम जो है आपका हो जाएगा। यानी आप यहाँ पर एक तरीके से मान सकते हैं कि जो आपका टीआरई थर्ड का एग्जाम है बीपीएससी की तरफ से मिड जून के लमसम जो है आपके कंडक्ट करा लिए जाएंगे। तो इसलिए जो आपका तैयारी है बहुत अच्छे तरीके से जो है आपका होना चाहिए। कभी भी आपको बीपीएससी की तरफ से जो आपके एग्जाम डेट वगैरह हैं वो आपको यहाँ पर जो है वो देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बहुत सारे शिक्षक हैं जिनका पर शिकायत है कि क्यों नहीं जब बीपीएससी की तरफ से आपका 2024 के लोकसभा इलेक्शन के बाद ही आपका यहाँ पर टीआरई थर्ड का एग्जाम होगा तो कोई क्यों नहीं बीपीएससी की तरफ से कोई ऑफिशियल लेटर वगैरह जो है आपका एक जारी कर दिया जाता है, ताकि यहाँ पर जो आपका तैयारी वगैरह है उसमें यहाँ पर मन लगे। क्योंकि बहुत सारे शिक्षक हैं कि आपको यहाँ पर पता है कि 2024 के लोकसभा इलेक्शन के बाद ही होगा, लेकिन कोई एग्जैक्ट डेट न होने के कारण जो आप लोग का तैयारी वगैरह है उसमें आप यहाँ पर जो है वो समय नहीं दे पा रहे हैं। तो देखिए आप यहाँ पर जो है वो समय दीजिएगा, क्योंकि आप बीपीएससी का इसके पहले भी कोई आपने लेटर वगैरह, बहुत सारे लेटर वगैरह जो है आपने देखा होगा जिसमें आपके डेट वगैरह अचानक जो है आपको दे दिए जाते हैं कि इस डेट से इस वर्ग के शिक्षकों का यहाँ पर आपका एग्जाम वगैरह जो है आपका कंडक्ट करा जाएगा। तो यदि बीपीएससी की तरफ से कोई आपके ऑफिशियल सूचना वगैरह जो है आपके नहीं दिए जा रहे हैं तो आप यहाँ पर मानकर चलेगा कि जो आपका एग्जाम वगैरह है उसमें आपका यहाँ पर डिले वगैरह आपका नहीं होगा। ऐसा नहीं कि आपका सूचना नहीं आ रहा फिर नोटिस नहीं आ रहा है तो उसमें आपका यहाँ पर डिले वगैरह होगा। देखिए मिनिमम आप यहाँ पर समय को लेकर देखेंगे तो अभी तो आपका जो शिक्षा विभाग है और जो आपकी बीपीएससी है और जो आपका इलेक्शन कमीशन वगैरह है तो उनके साथ यहाँ पर आपका मीटिंग वगैरह होने वाला था, तो यहाँ पर मीटिंग नहीं हो रहा है। इसका मतलब साफ है कि ये आपका जो इलेक्शन है, इलेक्शन के बीच में आप लोग यहाँ पर एग्जाम वगैरह जो है वो नहीं होगा। यदि इलेक्शन के बीच में ही आपका टीआरई थर्ड का एग्जाम यदि बीपीएससी की तरफ से कंडक्ट कराया जाता तो निश्चित तौर पर ये जो आपका मीटिंग वगैरह है ये आपका मीटिंग वगैरह जो है आपका हो जाता। तो इसलिए आप यहाँ पर मिड जून आप यहाँ पर मानकर जो है वो तैयारी करिएगा। पंद्रह से बीस दिन पहले आपको यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से ऑफिशियल लेटर वगैरह जो है आपको देखने को जो है आपको मिल सकता है कि किस डेट से और किस वर्ग के जो शिक्षक हैं उनका यहाँ पर एग्जाम कब से आपका बीपीएससी की तरफ से जो है वो लिया जाएगा। तो ये आपका तो कोर्ट केस का मैटर है, लेकिन आप यहाँ पर टीआरई थर्ड के एग्जाम को लेकर भी आप यहाँ पर जो है वो समझिएगा, क्योंकि जैसे आपका मामला जो शिक्षक भर्ती का मामला है वो आपका कोर्ट में यदि जाता है तो इसमें जो आपका टीआरई थर्ड का एग्जाम है वो जितना जल्दी से जल्दी हो सके वो आपका यहाँ पर कंडक्ट कराने का पूरा कोशिश जो है किया जाएगा। उसके साथ ही जो आपका टीआरई फोर्थ होगा, बहुत सारे शिक्षक हैं कि आप लोग यहाँ पर मान चुके हैं कि टीआरई फोर्थ आपका नहीं होगा, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। जो आपका बीपीएससी की तरफ से पहले ही आपके कैलेंडर में शामिल कर लिए गए थे कि जो आपका टीआरई फोर्थ का जो आपका एग्जाम है 24 अगस्त 2024 को बीपीएससी की तरफ से आपका कंडक्ट कराया जाएगा, तो उसी डेट को आपका होगा, क्योंकि उसी को लेकर जो आपके डीएलएड वाले कैंडिडेट हैं जिनका लास्ट सेमेस्टर का जो एग्जाम है तो उनका एग्जाम में किसी भी तरीके का आपका डिले वगैरह जो है वो नहीं है। तो इसलिए आप यहाँ पर तैयारी करते रहेगा, क्योंकि यदि आप तैयारी नहीं करते हैं, आप यहाँ पर मान के चलते हैं कि आपका भर्ती उसी तरीके से पेंडिंग रहेगा, अब यहाँ पर कई साल आपके लग जाएंगे, वैकेंसी नहीं आएगी, तो निश्चित तौर पर वैकेंसी आएगी और अपने समय पर उसका एग्जाम भी जो है आपका हो जाएगा और आपको यहाँ पर पछतावा के अलावा कुछ भी जो है वो आपके हाथ जो है वो नहीं लगने वाला है। तो इसलिए जो आपका तैयारी है उसमें आप यहाँ पर तनिक भी किसी भी तरीके का कोताही जो है मत करिएगा। जैसे भी आपका सूचना या फिर जैसे भी आपके अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन आते रहते हैं, आप सभी लोग को पता है कि हम इस platform right to education India जो है शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.